आज हम पढ़ेंगे बायोमोलिक्यूल्स के बारे में, ठीक है। Biomolecules organic material of cell. Cell में मैक्सिमम पोर्शन जो है ऑर्गेनिक मटेरियल पाया जाता है, हम्म, बहुत ज़्यादा, जैसे carbohydrate, lipids, amino acids, protein, nucleotides, nucleic acids, ये सब चीज़ें ऑर्गेनिक मटेरियल के रूप में सेल के अंदर पाया जाता है, ठीक है। इसको बोला जाता है बायोमोलिक्यूल्स। तो कुछ मॉलिक्यूल्स बड़े-बड़े साइज के होते हैं, कुछ मॉलिक्यूल्स छोटे-छोटे साइज के होते हैं, ठीक है। जो बड़े-बड़े साइज के मॉलिक्यूल्स होते हैं उसको बोला जाता है बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स, और जो छोटे-छोटे साइज के होते हैं उसको बोला जाता है बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स। जो बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स होता है प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, पॉलीसैकेराइड्स, इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, पॉलीसैकेराइड्स, ये सब बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स होता है जिसको बोला जाता है बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स। और बहुत सारे छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं जिसको बोला जाता है बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स, जैसे मोनोसैकेराइड्स, न्यूक्लियोटाइड्स, एमिनो एसिड्स, ठीक है। तो हम बायोमोलिक्यूल्स में कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो कार्बोहाइड्रेट्स क्या होता है? एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होता है सेल में। सेल में पाए जाने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है कार्बोहाइड्रेट, जो कि एनर्जी का मेन सोर्स होता है। मतलब कार्बोहाइड्रेट से हमको एनर्जी मिलती है और उस एनर्जी से प्लांट्स में मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ चलता रहता है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये तीन चीज़ें रहता ही है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट का जनरल फार्मूला होता है C N H two N O N और C H two O N, ठीक है। तो इसमें जो रेशियो होता है, ऐसा माना जाता था पहले, पहले इस टाइप का माना जाता था कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो कार्बोहाइड्रेट में होता है, वाटर में जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन का रेशियो होता है सेम होता है, ठीक है। वाटर में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का जो अनुपात होता है और कार्बोहाइड्रेट में जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन का अनुपात होता है सेम होता है, इसीलिए इसको बोला जाता है हाइड्रेटेड कार्बन और हाइड्रेट्स और कार्बन अथवा कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। पहले ऐसा माना जाता था, पहले ऐसा माना जाता था कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो कार्बोहाइड्रेट में जितना रहता है और वाटर में हाइड्रोजन ऑक्सीजन का जो रेशियो रहता है दोनों सेम होता है, इसलिए हाइड्रेटेड कार्बन और हाइड्रेट्स का कार्बन और कार्बोहाइड्रेट इसको बोला जाता था, ठीक है। लेकिन बाद में नया डेफिनेशन आ गया, क्योंकि बहुत सारे साइंटिस्ट को ऐसा मिला कि बहुत सारे केमिकल ऐसा होता है जो कार्बन का हाइड्रेट्स नहीं होता लेकिन कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। कुछ कंपाउंड जैसे रैमनोज एंड डीऑक्सीराइबोज जो कार्बोहाइड्रेट्स होता है केमिकल बिहेवियर में, ठीक है, उसका केमिकल कैरेक्टर जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट जैसा होता है लेकिन कार्बन का हाइड्रेट्स नहीं होता।
कौन कौन? रैमनोस, टू डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। ऐसे कुछ कंपाउंड ऐसा होता है जिसका केमिकल बिहेवियर कार्बोहाइड्रेट जैसा होता है, लेकिन एक कार्बन का हाइड्रेट्स नहीं होता, ठीक है। और कुछ सब्सटेंस ऐसा होता है जैसे फॉर्मेल्डिहाइड, एसिटिक एसिड, कार्बोहाइड्रेट जैसा बिहेव नहीं करता, ठीक है, लेकिन इसका formula C x H two X मतलब इस टाइप का होता है, ठीक है, C N H two N O N जैसा होता है इसका। लेकिन वो ये सब्सटेंस जैसे formaldehyde and acetic acid carbohydrate जैसा बिहेव नहीं करता, लेकिन फॉर्मूला सेम होता है। ये सब देखते हुए साइंटिस्ट लोग नया डेफिनेशन दिए कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट के डेफिनेशन में उसने बोले कि ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन और सब्सटेंस, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन जो कि ऑप्टिकली एक्टिव होता है, ठीक है, उसके हाइड्रोलाइसिस से जो कंपाउंड बनते हैं उसको कार्बोहाइड्रेट बोलते हैं, ठीक है। ये नया डेफिनेशन बाद में दिया गया। पहले ऐसा बोला जाता था कि कार्बोहाइड्रेट जो है उसको हाइड्रेटेड कार्बन और हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन बोला जाता था। बाद में ऐसा बोला गया कि ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन और उसके सब्सटेंस जो कि हाइड्रोलाइसिस से इस टाइप का कंपाउंड देते हैं उसको कार्बोहाइड्रेट बोलते हैं, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट जो है एल्डिहाइड भी होता है और कीटोन भी होता है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट एल्डिहाइड भी होता है, कीटोन भी होता है। इसको बोला जाता है पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन। Carbohydrates:Monosaccharides जो है इसको सैकेराइड भी बोला जाता है। सैकेराइड, सैकेराइड मतलब सैकेरिन मतलब शुगर, क्योंकि इसका टेस्ट जो होता है स्वीट, मीठा होता है, इसलिए कार्बोहाइड्रेट को सैक, सैकेराइड्स भी बोला जाता है, ठीक है। सैकेरिन मतलब शुगर। इनके बेसिक कंपोनेंट जो शुगर होता है और स्वीट टेस्ट होता है, इसलिए इसको सैकेराइड बोला जाता है, ठीक है। नॉर्मल सेल जो होता है उसमें 9% से कम शुगर होता है, ठीक है। एक नॉर्मल सेल में 9% से कम शुगर होता है, लेकिन लीवर सेल्स में बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। लीवर सेल में 15% तक या उससे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। हम लोग जानते हैं कि ग्रीन प्लांट्स जो है कार्बो फोटोसिंथेसिस से कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं, है ना। ग्रीन कलर का जो प्लांट्स होता है फोटोसिंथेसिस से कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और वो कार्बोहाइड्रेट प्लांट्स एनिमल्स में मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में खर्च होता है। एनिमल्स जो है ग्रीन प्लांट से उस कार्बोहाइड्रेट को लेते हैं, ठीक है। हम लोग ग्रीन प्लांट्स के जो फल फूल पत्ती जो खाते हैं उससे हमको Carbohydrates:Monosaccharides मिलता है, ठीक है। ग्रीन प्लांट्स जो है उसमें सेलुलोज स्टार्च के रूप में कार्बोहाइड्रेट कलेक्ट रहता है, सेलुलोज स्टार्च ये सब में कार्बोहाइड्रेट कलेक्ट रहता है। और एनिमल्स जो है ग्लूकोज और ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करते हैं। ग्लूकोज और ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट एनिमल सेल में पाया जाता है, ठीक है। हम्म, अब हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट तीन टाइप के होते हैं।
तीन टाइप के, ठीक है। एक कार्बोहाइड्रेट जो है उसको बोला जाता है मोनोसैकेराइड्स, मोनोसैकेराइड्स और मोनोमर्स, मतलब सिंगल एक ही शुगर मॉलिक्यूल पाया जाता है। कुछ कार्बोहाइड्रेट ऐसा होता है जिसमें एक ही शुगर मॉलिक्यूल पाया जाता है, उसको बोला जाता है मोनोसैकेराइड्स या मोनोमर, ठीक है। ये स्वीट होता है, मतलब शुगर पाया जाता है इसलिए इसका टेस्ट जो है मीठा होता है, जैसे ग्लूकोज, फ्रुक्टोज। कुछ कार्बोहाइड्रेट ऐसा पाया जाता है ओलिगोसैकेराइड बोलेंगे, मोनोसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड, तीन टाइप के Carbohydrates:Monosaccharides होता है, ठीक है। पॉलीसैकेराइड में क्या होता है, बहुत सारे ग्लूकोज का मॉलिक्यूल पाया जाता है, बहुत सारे ग्लूकोज, ठीक है, सब एक साथ मिलके एक कंपाउंड बनाते हैं, उसको बोला जाता है पॉलीसैकेराइड। इसका एग्जाम्पल होता है मेनी शुगर, पॉली, पॉली मतलब मेनी, शुगर मतलब सैकेराइड, ठीक है। Starch, cellulose, hemicellulose, glycogen, lignin, chitin, इसका एग्जाम्पल है, पॉलीसैकेराइड होता है। मोनोसैकेराइड मतलब एक शुगर, ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, और पॉली मतलब अनेक, ठीक है, बहुत सारे शुगर, उसको पॉलीसैकेराइड बोला जाता है, बहुत सारे शुगर, ठीक है। टेस्ट इसका कोई स्वीट नहीं होता, मीठा टेस्ट नहीं होता, और वाटर में इनसॉल्यूबल होता है, ठीक है। मोनोसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड दोनों वाटर में सॉल्यूबल होता है, लेकिन पॉलीसैकेराइड वाटर में इनसॉल्यूबल होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे ओलिगोसैकेराइड। ओलिगोसैकेराइड्स मतलब फ्यू शुगर, मतलब कुछ शुगर रहता है, दो से दस तक शुगर पाया जाता है, और दस से ज़्यादा पाया जाता है पॉलीसैकेराइड में शुगर, ठीक है। ये स्वीट टेस्ट होता है ओलिगोसैकेराइड्स, ठीक है। ओलिगोसैकेराइड्स जो है चार टाइप के होते हैं, एक है डाइसैकेराइड, ट्राइसैकेराइड, टेट्रासैकेराइड और पेंटासैकेराइड, ठीक है। हम्म, तो डाइसैकेराइड मतलब दो शुगर मॉलिक्यूल जिसमें पाया जाता है, सुक्रोज, मॉल्टोज, लैक्टोज। ट्राइसैकेराइड मतलब तीन शुगर मॉलिक्यूल पाया जाता है, रैफिनोज, जेंटिएनोज। टेट्रासैकेराइड चार शुगर मॉलिक्यूल पाया जाता है, स्टैकियोज, ठीक है। पेंटासैकेराइड मतलब पांच शुगर मॉलिक्यूल पाया जाता है, जैसे भारबेस्कोस, ठीक है। बहुत सारे जो जितने भी शुगर मॉलिक्यूल पाए जा, पाया जाता है उस हिसाब से उसका नाम अलग अलग है। ओलिगोसैकेराइड्स का मतलब क्या होता है, दो से दस तक शुगर मॉलिक्यूल पाया जाता है इसमें, ठीक है। डाइसैकेराइड मतलब दो शुगर मॉलिक्यूल, ट्राइसैकेराइड मतलब तीन शुगर मॉलिक्यूल, टेट्रासैकेराइड मतलब चार और पेंटासैकेराइड मतलब पांच शुगर मॉलिक्यूल्स पाया जाता है, ठीक है। अब हम देखेंगे बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स। हम लोग पहले बोले थे बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स मतलब जो बायो बायोमोलिक्यूल्स बहुत छोटा-छोटा होता है, ठीक है। सेल के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं, उसमें जो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं उसको बायो माइक्रो मॉलिक्यूल बोला जाता है। मोनोसैकेराइड्स एंड ओलिगोसैकेराइड्स जो है वो बायो मैक्रो माइक्रो मॉलिक्यूल्स होता है, ठीक है। और बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स जो बड़े-बड़े मॉलिक्यूल पाया जाता है, ठीक है, वो पॉलीसेकेराइड, वो पॉलीसेकेराइड जो है बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे मोनोसेकेराइड्स के बारे में देखेंगे। मोनोसेकेराइड्स मतलब हम लोग क्या देखे थे, एक सिंगल शुगर, एक ही जब शुगर का मॉलिक्यूल रहता है उसको हम क्या बोलेंगे, मोनोसेकेराइड्स। मोनोसेकेराइड्स शुगर में क्या होता है, जब हाइड्रोलाइसिस करते हैं, हाइड्रोलाइसिस मतलब वाटर के साथ जब रिएक्शन किया जाता है तो छोटे-छोटे कार्बोहाइड्रेट्स अलग-अलग नहीं होता। देखो डाइसेकेराइड्स में दो शुगर पाया जाता है, इसलिए डाइसेकेराइड्स को जब हम वाटर के साथ रिएक्शन कराएँगे तो दो शुगर अलग हो जाएँगे। ट्राइसेकेराइड को जब वाटर के साथ रिएक्शन कराएँगे तो तीन शुगर अलग हो जाते हैं, इस टाइप का होता है। लेकिन मोनोसेकेराइड मतलब सिंगल शुगर, इसलिए इसको जब हम वाटर के साथ रिएक्शन करेंगे तो कार्बोहाइड्रेट के अलग-अलग कार्बोहाइड्रेट नहीं निकलता है, ठीक है। इसलिए इसको बोलेंगे मोनोसेकेराइड। इसका ये फॉर्मूला होता है C N H two O N. तो मोनोसेकेराइड्स जो है कलरलेस होता है, क्रिस्टलाइन होता है। क्रिस्टलाइन मतलब एक फिक्स शेप पाया जाता है, स्वीट टेस्ट होता है, वाटर में सॉल्यूबल रहता है, ठीक है, और स्पेरिंगली सॉल्यूबल इन अल्कोहल, अल्कोहल में थोड़ा थोड़ा सॉल्यूबल रहता है। तो मोनोसेकेराइड्स जो है इसके, इसमें कार्बन की अलग-अलग, मतलब कितने कार्बन प्रेजेंट है उसके हिसाब से कई क्लास में बांटा गया। मोनोसेकेराइड कैसा होता है, मोनोसेकेराइड वाटर के साथ रिएक्शन करके कोई अलग-अलग कार्बोहाइड्रेट नहीं बनाता। इसका formula C N H two N होता है, एक कलरलेस होता है, ठीक है, क्रिस्टलाइन होता है, स्वीट टेस्ट होता है इसका, वाटर में सॉल्यूबल होता है और अल्कोहल में थोड़ा सॉल्यूबल होता है, ठीक है। हम्म, अब इसके, इसमें बहुत सारे कार्बन एटम जो प्रेजेंट रहते हैं, इसके हिसाब से इसको कई भागों में बांटा गया। इसके कई टाइप्स होते हैं, जैसे triose, trioses, tetroses, pentoses, hexoses, heptoses, ठीक है। ट्रायोसेस किसको बोलेंगे, जिसमें जिस टाइप के कार्बोहाइड्रेट, माने इसमें, इस कार्बोहाइड्रेट में कार्बन तीन ही रहता है, केवल तीन कार्बन रहता है, इसलिए इसको हम बोलेंगे ट्रायोसेस। चार कार्बन रहता है टेट्रोसेस, पाँच कार्बन रहता है पेंटोसेस, छः कार्बन रहता है कार्बोहाइड्रेट में हेक्सोसेस। सब मोनोसेकेराइड ही होता है, लेकिन कार्बन की संख्या जो है अलग-अलग होता है, इसके हिसाब से इसको इतने भागों में बांटा गया, ठीक है। हम्म, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे ट्रायोसेस। ट्रायोसेस जो होता है सबसे छोटा कार्बोहाइड्रेट होता है, सबसे छोटा कार्बोहाइड्रेट इसलिए इसको बोलते हैं क्योंकि इसमें तीन कार्बन रहता है, C three H six O three.
ट्रायोसेस, ठीक है, इसमें तीन ही कार्बन रहता है। इसका एग्जाम्पल होता है ग्लिसरल्डिहाइड और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन। ग्लिसरल्डिहाइड जो हम लोग पढ़े हैं कि कार्बोहाइड्रेट जो होता है एल्डिहाइड ग्रुप भी रहता है और कीटोन ग्रुप भी रहता है, दोनों टाइप के ग्रुप कार्बोहाइड्रेट में रहते हैं, ठीक है। तो ग्लिसरल्डिहाइड और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन ये दो ट्रायोसेस है, ठीक है। तीन कार्बन मॉलिक्यूल वाला कार्बोहाइड्रेट होता है। तो ग्लिसरल्डिहाइड जो है उसको, उसमें एल्डिहाइड ग्रुप पाया जाता है, ठीक है, इसलिए इसको बोला जाता है एल्डोट्रायोस। ग्लिसरल्डिहाइड को एल्डोट्रायोस। और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन एक कीटोन ग्रुप रहता है इसमें, तो इसको हम बोलेंगे कीटोट्रायोस, ठीक है। ऐसे टेट्रोस, टेट्रोस में क्या होता है, इस टाइप के जो मोनोसैकेराइड्स है उसमें चार कार्बन एटम पाया जाता है। इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है C four H eight O four, ठीक है। ट्रायोस में सी थ्री, तीन कार्बन सी थ्री, टेट्रोस में चार carbon C four H eight O four, ठीक है। इसका एग्जाम्पल होगा एरिथ्रोज, थ्रियोस, एरिथ्रोस और थ्रियोस, ये दो टेट्रोस जो है एल्डिहाइड ग्रुप है, ठीक है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम, एल्डोटेट्रोज। एरिथ्रोस और थ्रियोस को हम बोलेंगे एल्डोटेट्रोज, ठीक है। अब हम देखेंगे पेंटोस, पेंटोसेस। पेंटो मतलब पांच मोनोसैकेराइड पाया जाता है, ठीक है। इस शुगर में पांच कार्बन एटम पाया जाता है। इसके मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है C five H ten O five, पांच कार्बन एटम पाया जाता है, C five H ten O five, ठीक है। इसके एग्जाम्पल हम देखेंगे एरेबिनोज, राइबोज, जाइलोज। ये तीनों चीज़ जो एरेबिनोज, राइबोज और जाइलोज जो है इसमें एल्डिहाइड ग्रुप पाया जाता है, ठीक है। जिसमें एल्डिहाइड ग्रुप पाया जाता है उसको एल्डोजेस बोलेंगे और जिसमें कीटोन ग्रुप पाया जाता है उसको कीटोजेस बोलेंगे। एरेबिनोज, राइबोज, जाइलुलोज, जाइलोज ये एल्डिहाइड ग्रुप होता है, इसको हम क्या बोलेंगे, एल्डोपेंटोज, क्योंकि पांच कार्बन है, एल्डोपेंटोज। अब हम देखेंगे डीऑक्सीराइबोज, राइबुलोज, जाइल्यूलोज, ये तीन जो पेंटोसेस होता है उसमें कीटोन ग्रुप पाया जाता है, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे, कीटोपेंटोसेस, ठीक है। अब हम देखेंगे हेक्सोसेस। हेक्सोसेस मतलब उस इस टाइप के जो मोनोसेकेराइड होता है उसमें छः कार्बन पाया जाता है, छः कार्बन वाला मोनोसेकेराइड्स, ठीक है। C six H twelve O six, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा C six H twelve O six, ठीक है। ये प्लांट्स एनिमल्स में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल आएगा glucose, galactose, mannose. Glucose, galactose और मैनोज, ये तीन जो हेक्सोसेस होता है वो aldose group, aldehyde group present रहता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, एल्डोहेक्सोस।
फ्रुक्टोज, पेंटोज, सॉर्बोज, ये तीन जो हेक्सोसेस होता है इसमें कीटोन ग्रुप प्रेजेंट रहता है, इसको हम क्या बोलेंगे? कीटोहेक्सोस। ठीक है, अब हम देखेंगे हेप्टोसेस। हेप्टोसेस इस मोनोसैकेराइड्स में सात कार्बन पाया जाता है, सात कार्बन एटम पाया जाता है इस टाइप के मोनोसैकेराइड्स में। ठीक है, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा C seven H fourteen O seven, C seven H fourteen O seven. Pseudoheptulose जिसमें कीटोज ग्रुप प्रेजेंट रहता है, कीटोन ग्रुप प्रेजेंट रहता है। ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे? कीटोज हेप्टोसिस। ठीक है, मोनोहेप्ट्यूलोज, पार्सेनलोज, इसमें एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट रहता है। तो इस टाइप से ट्रायोज, टेट्रोज, पेंटोज, हेक्सोजेस और हेप्टोज पांच भागों में बांटा जाता है। ठीक है, कीटोज शुगर जो है वो नेचर में कॉमन रूप से नहीं पाया जाता, कीटोज शुगर नेचर में कॉमन रूप से नहीं पाया जाता। अब कीटोज शुगर जो है कॉमन नेचर में नहीं पाया जाता है, एल्डोज शुगर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है, एल्डोज शुगर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। अब देखेंगे glyceraldehyde and di, hydroxy acetone. हम लोग देखे थे ये तीन कार्बन एटम होते हैं, ग्लिसरल्डिहाइड और di hydroxy acetone smallest monosaccharide. ठीक है, स्मॉलेस्ट मोनोसेकेराइड इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि इसमें तीन कार्बन एटम पाया जाता है, जो बहुत ज़्यादा लिविंग सेल में पाया जाता है। Found abundantly in the living cell, living cell में बहुत ज़्यादा पाया जाता है ग्लिसरल्डिहाइड और डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन, जो सबसे छोटा मोनोसेकेराइड्स होता है। सब सत्तर टाइप का मोनोसेकेराइड, सेवेंटी मोनोसेकेराइड्स अभी तक पाया गया, उसमें ट्वेंटी मोनोसेकेराइड्स जो है प्लांट्स एंड एनिमल्स में देखा गया है। ठीक है, सत्तर मोनोसेकेराइड्स अभी तक पाया गया, लेकिन उसमें केवल बीस मोनोसेकेराइड्स ऐसा होता है जो प्लांट्स एंड एनिमल्स में पाया जाता है। ठीक है, हेक्सोजेस जो है, हेक्सोजेस मतलब हम लोग क्या देखे थे, ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, गैलेक्टोज, है ना। ये जो है फिजियोलॉजिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मोनोसेकेराइड्स होता है लिविंग बीइंग के लिए, लिविंग सेल में। ठीक है, इसलिए उसके कुछ एग्जाम्पल को हम देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे ग्लूकोज। ग्लूकोज जो है फ्रूट जूसेस में पाया जाता है और, हम्म, स्टार्च और कुछ ऐसे पॉलीसेकेराइड्स, ओलिगोसेकेराइड्स जो है उसके हाइड्रोलाइसिस से बनता है, है ना। हम लोग पढ़े थे कि एक से ज़्यादा मोनोसेकेराइड्स जो है उसको हम बोलेंगे ओलिगोसेकेराइड्स, और बहुत ज़्यादा मोनोसेकेराइड्स जो मिलके जो कंपाउंड बनता है उसको क्या बोलेंगे, पॉलीसेकेराइड्स। तो इसको जब हम हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो बहुत सारे मोनोसेकेराइड बनेंगे, इसको हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो भी इससे भी बहुत सारे मोनोसेकेराइड्स बनेंगे। ठीक है, तो वो सब के हाइड्रोलाइसिस से ग्लूकोज बनता है। तो ग्लूकोज जो होता है बॉडी के शुगर होता है, बॉडी में जो शुगर प्रेजेंट रहता है वो ग्लूकोज के रूप में प्रेजेंट रहता है, और ब्लड में भी ग्लूकोज प्रेजेंट रहता है।
ठीक है, और हम लोग जानते हैं ग्लूकोज जो है वो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में एनर्जी के रूप में प्लांट्स एनिमल्स उसको स्टोर करके रखते हैं और मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में यूज़ करते हैं। ठीक है, ग्लूकोज ग्लाइकोजन में चेंज हो जाता है, ग्लाइकोजन जो है मसल में जाके मसल में फैल जाता है और लीवर में स्टोर करके रखते हैं। ठीक है, ग्लाइकोजन मतलब फ्लैट फैट के रूप में ही जमा रखते हैं। तो ब्लड, हाँ, ऐसा देखा जाता है कि ब्लड में जो ग्लूकोज की मात्रा, ब्लड शुगर बोलते हैं हम लोग, तो ब्लड शुगर में जो ग्लूकोज की मात्रा जो है 80 टू 120 mg पर 100 ml और mg पर डेसिमल होता है। ठीक है, मतलब खाना खाने के पहले 80 होना चाहिए और खाना खाने के बाद 120 होना चाहिए ग्लूकोज का लेवल ब्लड में। ठीक है, जब ब्लड में ग्लूकोज का लेवल इससे ज़्यादा हो जाता है, इससे ज़्यादा मतलब 80 120 से ज़्यादा जब हो जाता है तब यूरिन में चला जाता है ग्लूकोज, यूरिन में मिक्स हो जाता है। ठीक है, तो इस टाइप का जो कंडीशन है इसको बोला जाता है ग्लूकोस्यूरिया, ग्लूकोस्यूरिया बोलते हैं। ठीक है, ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप रहता है, एल्डोहेक्सोस बोलते हैं ग्लूकोज को, एल्डोहेक्सोस बोला जाता है क्योंकि इसमें एल्डिहाइड ग्रुप रहता है। और फ्रुक्टोज जो है इसको कीटोहेक्सोस बोला जाता है क्योंकि इसमें कीटोन ग्रुप रहता है। ठीक है, अब हम देखेंगे हम फ्रुक्टोज। फ्रुक्टोज भी फ्रूट जूसेस एंड हनी में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है, नेचुरली फ्रूट जूसेस और हनी शहद में पाया जाता है। बहुत ज़्यादा स्वीट टेस्ट होता है, बहुत ज़्यादा स्वीट होता है। इसके ये भी ऐसे केन शुगर, सुक्रोज, ये सब के हाइड्रोलाइसिस से बनता है। ठीक है, हम लोग जैसे पढ़े थे कि बहुत ओलिगोसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड्स के हाइड्रोलाइसिस से बहुत सारा मोनोसेकेराइड्स बनता है, उसी टाइप से ग्लूकोज भी बनता है, उसी टाइप से फ्रुक्टोज भी बनता है। ठीक है, intestine and liver, intestine and liver जो है इसमें फ्रुक्टोज पाया जाता है जो कि ग्लूकोज में चेंज कर देता है। जो फ्रुक्टोज इंटेस्टाइन और लीवर क्या करता है, फ्रुक्टोज को ग्लूकोज में चेंज कर देता है। ठीक है, फ्रुक्टोज तो हम लोग खा लेते हैं, लेकिन उसके बाद इंटेस्टाइन और लीवर में जब जाता है फ्रुक्टोज तो ग्लूकोज में चेंज हो जाता है। इस टाइप से ग्लूकोज जो है, ग्लूकोज बन गया, उसके बाद मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा ये काम आता है क्योंकि एनर्जी के रूप में ग्लूकोज काम करता है। ठीक है, अब हम देखेंगे गैलेक्टोज। गैलेक्टोज जो है ये ग्लाइकोलिपिड्स एंड ग्लाइकोप्रोटीन के कॉन्स्टिट्यूएंट होता है। मतलब ग्लाइकोलिपिड्स और ग्लाइकोप्रोटीन जो है उसमें पाया जाता है गैलेक्टोज। ठीक है, ये सिंथेसाइज होता है मैमेरी ग्लैंड में, मैमेरी ग्लैंड में सिंथेसाइज होता है और हाइड्रोलाइज होने के बाद लैक्टोज और मिल्क के रूप में पाया जाता है, ठीक है, लैक्टोज और मिल्क के रूप में पाया जाता है। तो लीवर जो है, लीवर में जब पहुँचता है, लीवर इसको भी, गैलेक्टोज को भी ग्लूकोज में चेंज कर देते हैं और ग्लूकोज में चेंज होने के बाद वो ग्लूकोज शरीर यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में वो ग्लूकोज यूज़ हो जाता है। गैलेक्टोज जो है ग्लाइकोलिपिड्स एंड ग्लाइकोप्रोटीन में पाया जाता है। ये सिंथेसाइज होता है मैमरी ग्लैंड में, मैमरी ग्लैंड में ये गैलेक्टोज बनता है, ठीक है, और हाइड्रोलाइसिस से लैक्टोज बनाते हैं, लैक्टोज बनते हैं। लीवर में पहुँचने के बाद ये लैक्टोज जो है वो ग्लूकोज में चेंज हो जाता है और उस ग्लूकोज को शरीर यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे मैनोज। मैनोज जो है वो भी मैनेज एंड गम्स के हाइड्रोलाइसिस से बनता है, ठीक है, मैनेज और गम्स के हाइड्रोलाइसिस से बनता है। मैनोज जो है शुगर होता है जो कि ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन के रूप में पाया जाता है और ये एल्ब्यूमिन्स, ग्लोब्यूलिन्स, म्यूकोप्रोटीन ये सब के कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, मतलब ये सब में मैनोज पाया जाता है, ठीक है। मैनोज क्या होता है, मैनेज और गम्स के हाइड्रोलाइसिस से बनता है। इसमें ग्लाइकोप्रोटीन में पाया जाता है मैनेज और एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन और म्यूकोप्रोटीन, ये तीनों चीज़ों में मैनोज पाया जाता है, ठीक है। ये क्या है, hexoses, glucose, fructose, galactose, mannose, ये चार हेक्सोसेस हम लोग देखें, हेक्सोस शुगर, ठीक है। अब राइबोस शुगर जो होता है बहुत कॉमनली फाउंड शुगर होता है, राइबोस शुगर बहुत कॉमनली फाउंड शुगर होता है। ये क्रिएटेड, ये तब बना, राइबोस शुगर तब बना जबकि पहला लिविंग सेल बना, ऐसा माना जाता है। फर्स्ट लिविंग सेल जब दुनिया में आया उसी समय राइबोस शुगर भी उसी समय दुनिया में आया, ऐसा माना जाता है, ठीक है। राइबोस शुगर जो है उसके डी ऑक्सीजनेशन से डी ऑक्सी राइबोस शुगर बनता है, राइबोस शुगर के डी ऑक्सीजनेशन से डी ऑक्सी राइबोस शुगर बनता है। जाइलो, जाइलोज एंड एरेबिनोज, ठीक है, जाइलोज और एरेबिनोज जो है वो हेमी सेलुलोज बनाते हैं। प्लांट सेल वॉल में हेमी सेलुलोज पाया जाता है, प्लांट सेल वॉल में हेमी सेलुलोज पाया जाता है। वो हेमी सेलुलोज किससे बनता है, जाइलोज एरेबिनोज, ठीक है, इससे हेमी सेलुलोज बनता है। एनिमल में सेल वॉल नहीं पाया जाता, हम लोग जानते हैं, ठीक है, इसलिए एमी एनिमल में जो है हेमी सेलुलोज नहीं पाया जाता, जाइलोज और एरेबिनोज नहीं पाया जाता, ठीक है। मोनोसैकेराइड्स को डेक्स्ट्रोरोटेटरी और लीवोरोटेटरी बोला जाता है। मोनोसैकेराइड्स डेक्स्ट्रोरोटेटरी और लीवोरोटेटरी होता है। सभी हेक्सोस शुगर एल्डोजेस होता है। ज़्यादातर हेक्सोस शुगर जो है एल्डिहाइड ग्रुप ही उसमें होता है, केवल एक है फ्रुक्टोज जिसमें कीटोन ग्रुप पाया जाता है, फ्रुक्टोज और लेब्यूलोज।
जिसमें कीटोन ग्रुप पाया जाता है। बाकी जितने भी हेक्सोज शुगर होते हैं उसमें एल्डोज ग्रुप, एल्डिहाइड ग्रुप पाया जाता है, ठीक है। हम्म, अब amino sugar glucosamine, amino sugar का एग्जाम्पल है glucosamine, sugar acid, glucuronic acid, ascorbic acid, ये दोनों को बोला जाता है शुगर एसिड, ग्लूक्यूरोनिक एसिड और ascorbic acid. Sugar alcohol mannitol, ठीक है, जो कि ब्राउन एल्गी में पाया जाता है, ब्राउन एल्गी में पाया जाता है। अब हम देखेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ मोनोसैकेराइड्स, मोनोसैकेराइड्स की प्रॉपर्टीज। सबसे पहले हम लोग देखेंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज मतलब किस टाइप का बाहर से दिखता है। मोनोसैकेराइड्स जो है कलरलेस होता है, स्वीट टेस्ट होता है, क्रिस्टलाइन मतलब इसका एक निश्चित शेप होता है, सॉलिड्स, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होता है, ठीक है। और वाटर में सॉल्यूबल होता है, अल्कोहल में थोड़ा थोड़ा सॉल्यूबल होता है और ईथर में बिल्कुल सॉल्यूबल नहीं होता, इनसॉल्यूबल इन ईथर, ठीक है। मोनोसैकेराइड्स कैसा होता है? कलरलेस होता है, मीठा होता है, क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, वाटर में सॉल्यूबल हो जाता है, अल्कोहल में बहुत कम सॉल्यूबल होता है और ईथर में बिल्कुल सॉल्यूबल नहीं होता। एसिमेट्रिक कार्बन एटम पाया जाता है इसमें, एसिमेट्रिक कार्बन एटम पाया जाता है, इसलिए इसका बहुत सारे आइसोमेरिक फॉर्म बनता है, जैसे ग्लिसरल्डिहाइड, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। अब देखेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज। सभी मोनोसैकेराइड्स जो है रिड्यूसिंग शुगर होता है, सभी मोनोसैकेराइड्स रिड्यूसिंग शुगर होता है, इसलिए इसमें क्यों होता है? क्योंकि फ्री एल्डिहाइड और फ्री कीटोन ग्रुप पाया जाता है इसमें, free aldehyde free ketone group इसमें पाया जाता है। ये रिड्यूस हो जाता है सी ओ टू आयन से सी ओ आयन, ठीक है, सी ओ टू आयन से सी you ion में, सी you plus ion में रिड्यूस हो जाता है। ग्लूकोज, यूरिन में ग्लूकोज कितना है इसको टेस्ट करने के लिए बेनेडिक्ट और फेलिंग टेस्ट किया जाता है, ठीक है। यूरिन में कितना ग्लूकोज प्रेजेंट है इसको देखने के लिए बेनेडिक्ट टेस्ट किया जाता है और फेलिंग टेस्ट किया जाता है। एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप मोनोसैकेराइड में जो है aldehyde and ketone group of monosaccharides जो है रिएक्ट करता है अल्कोहल ग्रुप से या अदर कंपाउंड से, ठीक है। एल्डिहाइड ग्रुप और कीटोन ग्रुप अल्कोहल ग्रुप्स और अदर कुछ अल्कोहल के कुछ कंपाउंड से रिएक्ट करता है। रिएक्ट करने के बाद जो कंपाउंड जॉइंट कंपाउंड बनता है तो इस जॉइंट वाले जो बॉन्ड रहता है इसको बोला जाता है ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, ठीक है। एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप मोनोसैकेराइड्स का जो एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप्स रहता है वो जब अल्कोहल ग्रुप्स और अदर कंपाउंड ग्रुप के साथ ज्वाइन होता है, ठीक है, ज्वाइन होके एक बॉन्ड बनाता है, जो दोनों ज्वाइन होके जो जिस बॉन्ड से जुड़ा रहता है उसको क्या बोलेंगे हम? Glycosidic bond.
ठीक है। हम्म, अब देखेंगे reduction. Free aldehyde and ketone group, monosaccharides का जो एल्डिहाइड एंड कीटोन ग्रुप्स रहता है वो रिड्यूस हो जाता है अल्कोहलिक हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ, ठीक है। अल्कोहलिक हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ रिड्यूस हो जाता है aldehyde group and ketone group, किसके द्वारा? Sodium amalgam, sodium amalgam and water, जिसको हम बोलते हैं रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। एल्डिहाइड एंड कीटोन ग्रुप जो है मोनोसेकेराइड्स का वो रिड्यूस हो जाता है अल्कोहलिक हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ सोडियम अमलगम के द्वारा एंड वाटर के द्वारा। इसलिए डी ग्लूकोज रिडक्शन के बाद डी ग्लूकोज जो बनता है वो polyhydroxy alcohol sorbitol and mannitol का मिक्सचर बनता है। रिडक्शन के बाद ये जो डी ग्लूकोज होता है polyhydroxy alcohol sorbitol and mannitol का मिक्सचर बनाता है, ठीक है। ये तो रिडक्शन। ऑक्सीडेशन, मोनोसेकेराइड्स जो है बहुत इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है, बहुत इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के द्वारा, ठीक है। जैसे ग्लू टॉलेंस रिएजेंट और फेलिंग सॉल्यूशन के साथ बहुत इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है। ग्लूकोज टॉलेंस रिएजेंट, ठीक है, इसको बोलेंगे एमोनिकल, उम, सिल्वर ऑक्साइड, इसको टॉलेंस रिएजेंट बोलेंगे। इसके साथ जब रिएक्शन करता है तो ग्लूकोनिक एसिड और सिल्वर बनता है, ठीक है। ग्लूकोज जब C U O H two, two C U O H two के साथ रिएक्शन करता है, इसको बोलते हैं Fehling solution. Gluconic acid C O two O और एच टू ओ बनता है, ठीक है। मोनोसेकेराइड बहुत इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है कुछ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के द्वारा, जैसे टॉलेंस रिएजेंट, फेलिंग रिएजेंट। अब देखेंगे condensation reaction. Aldehyde group of monosaccharides, monosaccharides के जो एल्डिहाइड ग्रुप होता है condense with primary amines, primary amine के साथ जुड़ जाता है और बनाता है चिप्स बेस प्राइमरी एमीन्स के साथ, ठीक है। जैसे ग्लूकोज प्राइमरी एमीन्स एलेनिन के साथ जुड़ के Schiff's base plus H two O बनाए। जब ग्लूकोज हाइड्रोक्सिल एमीन के साथ, अ, रिएक्शन करता है तो ग्लूकोज ऑक्साइम बनाता है, ठीक है। ये था कॉन्डेंसेशन रिएक्शन। अब हम देखेंगे esterification. Hydroxyl group of alcohol in the carbohydrate, carbohydrate के जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है अल्कोहल का वो कन्वर्टेड हो जाता है एस्टर में, ठीक है, विथ अप्रोप्रिएट एसिटिले, एसिटिलेटिंग एजेंट के द्वारा, एसिटिलेटिंग एजेंट के द्वारा कन्वर्टेड हो जाता है एस्टर में, अ, कार्बोहाइड्रेट के हाइड्रोक्सिल ग्रुप अल्कोहल का, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट के अल्कोहल का जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वो कन्वर्टेड हो जाता है एस्टर में, किसके द्वारा? एसिटिलेटिंग एजेंट के द्वारा, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे? एस्टरिफिकेशन। अब देखेंगे फर्मेंटेशन, ये सब केमिकल कैरेक्टर है, ठीक है।
फर्मेंटेशन, मोनोसैकेराइड जैसे ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, इसमें फर्मेंटेशन हो जाता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा, ठीक है। जैसे इसको हम देखेंगे glucose C six H twelve O six, yeast के द्वारा, ईस्ट एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ईस्ट जो है वो जाइमेज एंजाइम को सप्लाई करता है, ठीक है। इस जाइमेज एंजाइम के प्रेजेंस में एथेनॉल बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। इस टाइप से फर्मेंटेशन कर देते हैं ग्लूकोज को और अल्कोहल बनता है एंड कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, ठीक है। ओसेजोन फॉर्मेशन, जब मोनोसैकेराइड्स कुछ चीज़ें के साथ जैसे फिनाइल थाई थाई थाइड्रेजाइन, फिनाइल थाइड्रेजाइन के साथ जब ट्रीटेड किया जाता है तब बनता है येलो क्रिस्टल ओसेजोन्स, ठीक है। मोनोसैकेराइड्स को जब फिनाइल थाइड्रेजाइन के साथ ट्रीटेड किया जाता है तो उससे जो येलो क्रिस्टल बनता है, जो कि शुगर के कैरेक्टराइजिंग करने के लिए बहुत काम करता है, ठीक है। ये था फिजिकल एंड केमिकल कैरेक्टर। अब हम देखेंगे मोनोसैकेराइड का फंक्शन। मोनोसैकेराइड का फंक्शन क्या होता है? ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, गैलेक्टोज, ये सब चीज़ एनिमल के द्वारा फूड के रूप में लिया जाता है, ठीक है। ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, गैलेक्टोज को हम लोग खाने के रूप में लेते हैं, ठीक है। गैलेक्टोज एंड फ्रुक्टोज चेंज हो जाता है ग्लूकोज में, लीवर में। हम लोग देखें कि स्मॉल इंटेस्टाइन एंड लीवर जो है गैलेक्टोज, फ्रुक्टोज ये सबको ग्लूकोज में चेंज कर देते हैं, ठीक है। ड्यूरिंग रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस से जो फूड मटेरियल कार्बोहाइड्रेट के रूप में प्लांट्स बनाते हैं उसको रेस्पिरेशन में, रेस्पिरेशन में ब्रेक हो जाता है, ठीक है। रेस्पिरेशन के समय क्या होता है, ग्लूकोज जो है ब्रेक हो जाता है, ठीक है, किसमें, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर में, और एनर्जी रिलीज होता है, ठीक है। ग्लूकोज ब्रेक होके कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर बनाता है और बहुत सारे एनर्जी बनाते हैं। जो एनर्जी मिलता है उस एनर्जी को प्लांट्स, एनिमल्स फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी या मतलब मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में यूज़ करते हैं, ठीक है। रेस्पिरेशन में ग्लूकोज ब्रेक हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में एंड बहुत सारी एनर्जी निकलती है, उसको हम मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में यूज़ करते हैं। राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज जो है वो न्यूक्लिक एसिड का कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, मतलब न्यूक्लिक एसिड में राइबोज भी पाया जाता है, डीऑक्सीराइबोज भी पाया जाता है, और न्यूक्लियोटाइड्स में भी, न्यूक्लिक एसिड एंड न्यूक्लियोटाइड्स दोनों में राइबोज भी पाया जाता है, डीऑक्सीराइबोज पाया जाता है। हम लोग जानते हैं डी राइबो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड जो है डीएनए में पाया जाता है, आरएनए जो है राइबो न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है। इस टाइप से न्यूक्लिक एसिड्स का कॉन्स्टिट्यूएंट होता है राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज, ठीक है।
सभी एनिमल्स में फैट एंड एमिनो एसिड्स जो है ग्लूकोज से बनता है, ठीक है, ग्लूकोज से फैट एंड एमिनो एसिड्स बनता है, ठीक है। हम लोग जानते हैं जो ग्लूकोज जो है सबसे पहले ग्लाइकोजन में चेंज हो जाता है, ग्लाइकोजन जो है वो मसल में जाके लीवर में, अ, स्टोर हो जाता है, अ, ग्लाइकोजन जो फैटी होता है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा ग्लाइकोजन होने जाने से फैटी लीवर बन जाता है, ठीक है। ट्रायोज, टेट्रोज, पेंटोज, हेप्टोज जो हम लोग पहले पढ़े हैं मोनोसैकेराइड्स में, ठीक है, ये सब इंटरमीडिएट कंपाउंड होता है। किसमें? फोटोसिंथेसिस में जब ग्लूकोज बनता है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस के समय जब ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है, बीच में इंटरमीडिएट कंपाउंड के रूप में ट्रायोज, टेट्रोज, पेंटोज, हेप्टोज ये सब चीज़ें बनता है। Three, four, five, seven carbon compound बनता रहता है, उसके बाद लास्ट में ग्लूकोज बनता है फोटोसिंथेसिस के समय, ठीक है, इंटरमीडिएट कंपाउंड के रूप में ये सब चीज़ें बनता है। लैक्टोज ऑफ मिल्क, लैक्टोज जो है वो ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज ये दोनों मिलके लैक्टोज बनता है, मैमरी ग्लैंड में बनता है लैक्टोज, जो ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से बनता है, ठीक है। हम्म। और, अ, मोनोसैकेराइड्स का क्या काम होता है? मोनोसैकेराइड्स जो है विटामिन सी का फॉर्मेशन करता है, एस्कॉर्बिक एसिड बनाता है मोनोसैकेराइड्स, ठीक है। Xylose is non nutritive sweetener, xylose जो होता है उसमें कोई न्यूट्री-, न्यूट्रिशन नहीं पाया जाता, लेकिन स्वीट होता है ये जाइलोज, एक मोनोसैकेराइड है जिसमें कोई न्यूट्रिशन नहीं पाया जाता लेकिन स्वीटनर होता है, ठीक है। Galactose is a constituent of agar agar, galactose जो है उसमें, अ, अगर अगर रहता है, ठीक है। अगर अगर हम लोग, अ, किसमें यूज़ करते हैं? लेबोरेटरी में यूज़ करते हैं, और रेड एल्गी से मिलता है अगर अगर, ठीक है। तो गैलेक्टोज अगर अगर में भी पाया जाता है। Glucose is blood sugar, glucose जो है ब्लड में जो शुगर रहता है वो ग्लूकोज होता है, ठीक है। इस टाइप से हम लोग बायोमोलिक्यूल्स, कार्बोहाइड्रेट और मोनोसैकेराइड्स के बारे में पढ़े। इसके आगे के वीडियो में हम ओलिगोसैकेराइड्स और पॉलीसैकेराइड देखेंगे।